जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों, JOBUWANT के इस नए वीडियो में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, वैसे कैंडिडेट जिन लोगों ने यहाँ पर मुख्यमंत्री महिला उद्यमी योजना के अंदर जो है या मुख्यमंत्री उद्यमी योजना के अंतर्गत ऑनलाइन आवेदन किया था, आए दिन उनका जो है कमेंट आता था दोस्तों, जब मैं उस वीडियो को बनाकर जानकारी दिया था और सारा डिटेल में वो वीडियो को डिस्क्राइब किया था तो कि सर उसका चयन जो है कब तक हो जाएगा और कब तक ये जो है हमारी योजना को फाइनल किया जाएगा। दोस्तों, आज उससे रिलेटेड एक अपडेट यहाँ पर आप लोगों के लिए आया है कि उद्यमी योजना के लाभार्थी का इंतज़ार जो है वो ख़त्म हो चुका है। 17 दिसंबर को यानी आज 11 बजे से इसका जो है वो चयन लिस्ट जारी होना था दोस्तों, और ये जो है इसका चयन लिस्ट जारी हो चुका है। रेंडमली लगभग 16000 लोगों को इसमें सिलेक्ट किया गया है। इसके अंदर किसी भी प्रकार का कोई भी सिलेक्शन क्राइटेरिया नहीं था दोस्तों, या कोई भी एग्ज़ाम वगैरह नहीं था, या किसी भी सिलेक्शन का कोई भी प्रोसेस यहाँ पर नहीं बताया गया था। रेंडमली सिर्फ लोगों को सिलेक्ट कर लिया गया है 16000। किस तरीके से सिलेक्ट किया गया दोस्तों, ये कोई भी जानकारी नहीं दिया गया है आपको। तो आप जो है वो किस तरीके से यहाँ पर सिलेक्ट किया गया है लोगों को, कौन-कौन सिलेक्ट हुए हैं और लिस्ट में आपका नाम है या नहीं, जानने के लिए हम इसके official website पर चलते हैं और वहां से आपको सारा डिटेल में बताएंगे कि कैसे आप अपना लिस्ट जो है वो नाम चेक करेंगे, उसमें आपका नाम है या नहीं उस लिस्ट में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता दूं दोस्तों, चैनल पर नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। इस चैनल पर आपको जितने भी गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड अपडेट आता है दोस्तों, योजनाओं से रिलेटेड अपडेट, सारी कुछ जानकारी हम आपको प्रोवाइड करते हैं। बिना समय गवाए हम चलते हैं वीडियो में आगे की ओर। यहाँ पर दोस्तों हम इसके official website पर आ चुके हैं। गूगल में आप जाकर उद्यमी योजना टाइप करेंगे तो डायरेक्ट आप इस official website पर आ जाएंगे दोस्तों। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वैसा लिंक आपको मिल जाएगा, वहां से आप डायरेक्ट क्लिक कर कर इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। आने के बाद में दोस्तों इस तरीके का कुछ आपका इंटरफेस होगा और यहां पर आप देख सकते हैं नवीनतम गतिविधि का आपको एक यहां पर लिंक मिल जाता है। यहां पर जब आप इस तरीके का ओपन करेंगे दोस्तों तो यहां पर आप देख सकते हैं final list according to S C S T, यहाँ पर जो है फाइनल लिस्ट अकॉर्डिंग टू आपका E B C, final list according to target महिला और युवा, ये एस सी एस टी का है दोस्तों, ये टोटल आपका ई बी सी का है। यानी कि यहाँ पर जो है अगर जनरल में महिला है तो ओ बी सी में महिला है, युवा है, ये सारा कुछ फाइनल लिस्ट आपका यहाँ पर जारी कर दिया गया है दोस्तों। ये जो है आप, मैंने डेस्कटॉप मोड करके रखा है, इसको जो है मैं डेस्कटॉप मोड हटा देता हूँ, फिर आपको अच्छे से और दिखेगा दोस्तों। यहाँ से देखिए ये जो है आपका यहाँ देख सकते हैं एस सी एस टी का, ई बी सी का, महिला का, युवा का, S C S T candidate जो है उनका टोटल यहाँ पर जो है रैंडमली जो सिलेक्ट किया गया है कैंडिडेट का वो सारा कुछ यहाँ दिया हुआ है।
फाइनल लिस्ट किसका था दोस्तों, और यहाँ पर उसमें से टोटल जो है रेंडमली सिलेक्टेड कैंडिडेट जो है यहाँ पर देख सकते हैं आप। इनमें से मैं किसी भी एक लिस्ट को आपको जो है वो डाउनलोड करके दिखा देता हूँ दोस्तों। यहाँ पर मैं एस सी एस टी का डाउनलोड कर लेता हूँ, ठीक है। डाउनलोड करने के बाद जब क्लिक करेंगे तो आपका इस तरीके का कुछ इंटरफेस दिखेगा, आप यहाँ डाउनलोड कर लेंगे। डाउनलोड करके दोस्तों आप ऐसे ओपन करेंगे तो आपका कुछ इस तरीके का इंटरफेस जो है वो ओपन होके आ जाएगा। यहाँ देख सकते हैं दोस्तों कि आपका रजिस्ट्रेशन आईडी क्या है, सबमिशन डेट क्या है दोस्तों, आपका डिस्ट्रिक्ट क्या है और यहाँ पर आपका जो है नाम क्या है दोस्तों, और उसके बाद father's name, date of birth, gender आपका, address, mobile number, email ID, caste और यहाँ पर प्रोजेक्ट, जिस प्रोजेक्ट के लिए आपने अप्लाई किया था वो सारा कुछ यहाँ पर दिया हुआ है दोस्तों। तो ये जो लिस्ट है, ये जो लिस्ट काफ़ी लंबा है। अब आप इसमें किस तरीके से आपने आप को खोजेंगे यहाँ पर मैं वो बता देता हूँ। ये जो है आप जब पीडीएफ डाउनलोड करेंगे तो सबसे ऊपर में आपको फाइंड का एक ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ से आप जो है अपना नाम यहाँ पर सर्च मार सकते हैं। तो मैं एक नाम है दोस्तों सर्च मार लेता हूँ। रेंडमली दोस्तों मैं कोई भी एक नाम सिलेक्ट यहाँ पर जो है सर्च मार रहा हूँ। तो देखिए अशोक, ठीक है, मैंने अशोक सर्च मारा है तो अशोक पासवान यहाँ पर जो है वो कैंडिडेट जो है उनका नाम यहाँ पर आया हुआ है, तो आप यहाँ देख सकते हैं, ठीक है, नालंदा डिस्ट्रिक्ट का ये जो है नाम यहाँ पर आ रहा है। तो आप इसी तरीके से आप जो है अपना चेक कर सकते हैं। सबसे अच्छा एक सजेशन मैं दूंगा दोस्तों आपको कि आप जो है यहाँ पर जब सर्च मारेंगे तो आपके नाम से हो सकता है और भी बहुत सारे कैंडिडेट हो तो आपको खोजने में परेशानी हो। तो आप जो है आपका यहाँ पर जब आपने अप्लाई किया था तो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर दिया होगा दोस्तों, आप अपने रजिस्ट्रेशन नंबर से वो आप आसानी से यहाँ पर जो है वो खोज सकते हैं। रजिस्ट्रेशन नंबर एक कैंडिडेट का एक ही होगा, वो दो नहीं होगा, तो इसलिए आप जो है आसानी से अपना रजिस्ट्रेशन आईडी से फाइंड आउट कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन आईडी यहाँ पर सर्च मारेंगे तो आपका अगर है नाम तो आसानी से दिखा देगा दोस्तों। फाइनल लिस्ट तो दोस्तों जारी हो चुका है, लेकिन फाइनल लिस्ट जारी हुआ है उसके बाद में आप यहाँ पर आपको जो है वो सारा डॉक्यूमेंट लेके यहाँ पर अगला नोटिस आएगा, उसके बाद जो है आपको डेट जारी किया जाएगा दोस्तों, और सारा कुछ आपका जो जो आपने आवेदन करते समय जो डॉक्यूमेंट दिया था वो सारा डॉक्यूमेंट जो है आपको लेके जाना होगा और वेरीफाई करवाना होगा। वेरीफाई डॉक्यूमेंट होने के साथ में ही आपका फिफ्टी परसेंट का लगभग आपको जो अमाउंट है, जिस अमाउंट के लिए आपका प्रोजेक्ट जो है वो सिलेक्ट हुआ था दोस्तों, उतना उसका आधा जो है आपको मिल जाएगा। जब आप उस अमाउंट का इस्तेमाल कर लेंगे दोस्तों, यूज कर लेंगे और उसका फिर से एक बार जो है आपका वेरीफाई किया जाएगा, बीच में ही वेरीफाई कर लिया जाएगा कि आपने जो अमाउंट लिया है आपने उसका इस्तेमाल कहाँ पर किया है, उसका वेरिफिकेशन होगा और फिर जो है आपका उसमें एक्स जो पूरा अमाउंट है आपको पैसा मिलेगा। उसके बाद जो है दोस्तों यहाँ पर बात आता है कि किसको कितना अमाउंट वापस करना होगा, तो उसमें यहाँ पर जो है आपको 50% जो है अनुदान कर दिया जाएगा, यानी कि माफ़ कर दिया जाएगा। और उसके बाद जो है 50% जो है दोस्तों वो उसके बाद में आपका 50% का आपको 14 किस्तों में रिटर्न करना होगा। ये सारा कुछ डिटेल में हमने वीडियो ऑलरेडी पहले ही बना के आपको दे दिया है, वहाँ से आप उसको जाकर फिर से देख सकते हैं अगर आपको जानकारी नहीं है तो। अगर आप इसमें सिलेक्ट है तो वो वीडियो ज़रूर देखें, उसमें सारा कुछ डिटेल में बताया हुआ है कि किस कैंडिडेट को कितना ब्याज लगेगा और कितना रिटर्न करना होगा और किसके लिए कितना जो है वो अनुदानित राशि है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। अगला जब भी कभी अपडेट आएगा तो हम सबसे पहले आपको इस चैनल पर वीडियो के माध्यम से बताएंगे। उसके लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। मिलते हैं किसी अगले अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।